Namaskar, स्वागत है आपका आपके अपने channel health and medicine Hindi में। आज के वीडियो में मैं आपको Hyperthyroidism के बारे में बताने वाला हूं। Hyperthyroidism क्या है, कैसे होता है, उसके सिम्टम्स कौन-कौन से होते हैं, रिस्क फैक्टर्स कौन-कौन से होते हैं, इलाज किस तरह से किया जाता है, किस तरह से रोका जा सकता है, सभी चीजों के बारे में हम विस्तार से बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले पिछले वीडियो की अपडेट दे देता हूं। पिछले वीडियो में हमने बात की थी हार्ट डिजीज यानी कि हृदय संबंधित रोगों के बारे में। वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सबसे पहले बात करते हैं Hyperthyroidism क्या है। Hyperthyroidism को ओवर एक्टिव Thyroid भी कहा जाता है। जब हमारी Thyroid Gland ओवर एक्टिव हो जाती है और जरूरत से ज्यादा मात्रा में हार्मोन को रिलीज करती है, उसे प्रोड्यूस करती है, तो जिस स्थिति का निर्माण होता है उसे हम कहते हैं Hyperthyroidism. Thyroid Gland में प्रोड्यूस होने वाला हार्मोन हमारे शरीर की कुछ प्रक्रिया और मेटाबॉलिज्म पर सीधा असर करता है। इसलिए इन केस ऑफ Hyperthyroidism जब वह हार्मोन की मात्रा हमारे शरीर में बढ़ जाती है तो हमारे शरीर के कुछ फंक्शंस में तेजी आ जाती है, जिसकी वजह से हमारे शरीर पर नकारात्मक असर होता है। अब बात करते हैं Hyperthyroidism के अंतर्गत हमारे शरीर में किस प्रकार के लक्षण देखने को मिल सकते हैं। इन केस ऑफ Hyperthyroidism जब हमारे शरीर में कुछ प्रक्रियाएं, हमारी बॉडी के फंक्शंस फास्ट हो जाते हैं तो हमारे शरीर में कुछ इस प्रकार के सिम्टम्स दिखाई देते हैं, जैसे कि तेजी से वजन कम होना, भूख बढ़ना, नर्वसनेस, चिंता और तनाव बढ़ना, हार्ट पल्पिटेशन, दिल की धड़कनें तेज हो जाना, पसीना आना, सोने में दिक्कत होना, थकान और कमजोरी, त्वचा पतली होना, हेयर लॉस, बाउल मूवमेंट बढ़ना, मेंस्ट्रुअल साइकिल में बदलाव होना, ब्लड विजन, मसल्स वीकनेस इत्यादि। अब बात करते हैं Hyperthyroidism होने के पीछे कौन-कौन से कारण और रिस्क फैक्टर्स जवाबदार होते हैं। सबसे पहला और मोस्ट कॉमन कारण है ग्रेव्स डिजीज। ग्रेव्स डिजीज एक ऑटो इम्यून कंडीशन है जिसमें Thyroid टिश्यू स्टिमुलेट होती है, जिसकी वजह से Thyroid Gland स्टिमुलेट होती है और ज्यादा मात्रा में हार्मोन प्रोड्यूस होता है। दूसरा कारण है thyroiditis. Thyroid plus inflammation is equal to thyroiditis. जब हमारी Thyroid Gland में सूजन आ जाती है, एनलार्जमेंट हो जाता है, तब हमारी Thyroid Gland ओवर एक्टिव हो जाती है और ज्यादा मात्रा में हार्मोन रिलीज होता है, जिसकी वजह से Hyperthyroidism की स्थिति का निर्माण होता है। नंबर तीन है Thyroid नोड्यूल। जब हमारी Thyroid Gland के अंदर नॉन कैंसरस ग्रोथ होता है, लम्स बन जाते हैं, तो Thyroid Gland ओवर एक्टिव हो जाती है, जिसकी वजह से हार्मोन ज्यादा प्रोड्यूस होने लगता है और Hyperthyroidism की स्थिति का निर्माण होता है। नंबर चार है हाई आयोडीन डाइट। वैसे तो आयोडीन युक्त आहार हमारे स्वास्थ्य के लिए काफी अच्छा होता है, लेकिन उसे मर्यादित मात्रा में या फिर जो तय की गई मात्रा है उस मात्रा में लिया जाए तो अगर हमारे शरीर में हद से ज्यादा मात्रा में आयोडीन का लेवल बढ़ गया तो फिर Hyperthyroidism की स्थिति का निर्माण हो सकता है।
अगर बात करें कुछ रिस्क फैक्टर्स की तो Hyperthyroidism होने के पीछे कुछ इस प्रकार के रिस्क फैक्टर्स जवाबदार हो सकते हैं। जैसे कि सबसे पहला रिस्क फैक्टर है जेंडर। महिलाओं को पुरुषों के मुकाबले Hyperthyroidism होने की संभावना ज्यादा रहती है। नंबर दो है टाइप वन डायबिटीज जैसे ऑटो इम्यून डिजीज। अगर किसी व्यक्ति को टाइप वन डायबिटीज है तो दूसरों के मुकाबले उस व्यक्ति को Hyperthyroidism होने की संभावना ज्यादा रहती है। नंबर तीन है ग्रेव्स डिजीज की फैमिली हिस्ट्री। अगर किसी व्यक्ति के फैमिली में ग्रेव्स डिजीज है तो वह व्यक्ति को दूसरों के मुकाबले Hyperthyroidism होने की संभावना ज्यादा रहती है। नंबर चार है हाइपोथायरॉयडिज्म। अगर किसी व्यक्ति को हाइपोथायरॉयडिज्म यानी कि अंडर एक्टिव Thyroid की परेशानी है और वह व्यक्ति ट्रीटमेंट ले रहा है, इन केस ऑफ ट्रीटमेंट वह व्यक्ति ज्यादा मात्रा में अगर दवाई ले लेता है तो उस व्यक्ति को Hyperthyroidism होने की संभावना काफी बढ़ जाती है। अब बात करते हैं Hyperthyroidism का डायग्नोसिस किस तरह से किया जाता है। सबसे पहले फिजिकल एग्जामिनेशन किया जाता है, जिसके अंतर्गत डॉक्टर्स आपके गले के भाग को ऑब्जर्व करेंगे कि वहां पर सूजन या फिर एनलार्जमेंट है कि नहीं। अगर डॉक्टर्स को ऐसा लगता है कि आपको Hyperthyroidism होने की संभावना है तो फिर ब्लड सैंपल को टेस्टिंग के लिए भेजा जाता है, जिसमें थायरोक्सिन हार्मोन टी फोर और टी एस एच यानी कि Thyroid स्टिमुलेटिंग हार्मोन का लेवल जाना जाता है। उसके अलावा radioactive iodine uptake and thyroid scan और अल्ट्रासाउंड भी किया जाता है। अब बात करते हैं Hyperthyroidism के ड्यूरेशन के बारे में, मतलब कि अगर किसी व्यक्ति को Hyperthyroidism की स्थिति है तो वह स्थिति कब तक रहेगी। देखिए, यह डिपेंड करता है Hyperthyroidism होने के पीछे कौन सा कारण जवाबदार है उसके बारे में। जो भी रिस्पॉन्सिबल कॉज है, अगर वह क्योरेबल है, मैनेजेबल है, तो फिर Hyperthyroidism की स्थिति को भी हम क्योर कर सकते हैं। लेकिन मोस्ट ऑफ केसेस में ऐसा देखा गया है कि Hyperthyroidism की स्थिति क्रोनिक और लाइफ लॉन्ग होती है। देखिए, यहाँ पर जो भी ट्रीटमेंट होती है वो एक दो महीनों के लिए नहीं होती है, सालों के लिए होती है। अगर डॉक्टर्स को ऐसा लगता है कि Hyperthyroidism की स्थिति को हम कंट्रोल कर सकते हैं तो धीरे-धीरे करके वह दवाई का डोज भी कम कर देते हैं। अब बात करते हैं Hyperthyroidism का इलाज किस तरह से किया जाता है। देखिए, यह डिपेंड होता है मरीज की उम्र और सीवियरिटी ऑफ कंडीशन के ऊपर। अगर कुछ दवाई की बात की जाए तो in case of hyperthyroidism doctor आपको कुछ एंटी Thyroid मेडिसिन प्रिस्क्राइब करके देते हैं। यह दवाई Thyroid ग्लैंड को ज्यादा मात्रा में हार्मोन प्रोड्यूस करने से रोकती है। अगर एक दूसरे ट्रीटमेंट ऑप्शन की तरफ रुख किया जाए तो वो है radioactive iodine. Radioactive iodine की मदद से भी Hyperthyroidism की स्थिति को कंट्रोल में लाया जा सकता है। अगर सर्जिकल ऑप्शन की बात करें तो सर्जरी करके पूरी Thyroid ग्लैंड या फिर अंशतः Thyroid ग्लैंड को रिमूव किया जाता है, लेकिन यहाँ पर एक खतरा बना रहता है जो है हाइपोथायरॉयडिज्म होने का। अगर ऐसा होता है तो फिर मरीज को लाइफ लॉन्ग हार्मोन रिप्लेसमेंट करना पड़ता है। अब बात करते हैं Hyperthyroidism की स्थिति में डाइट और लाइफस्टाइल कैसी होनी चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को Hyperthyroidism की स्थिति है तो सबसे पहले तो उस व्यक्ति को होल फूड पर कंसंट्रेशन करना चाहिए। उस व्यक्ति को आयोडीन युक्त आहार खाने में काफी ध्यान रखना होगा। जो तय की गई मात्रा है उसी मात्रा में आयोडीन वाला खाना खाना है, ज्यादा मात्रा में आयोडीन वाला खाना नहीं खाना है।
In case of hyperthyroidism weight loss होने के चांसेस ज्यादा रहते हैं, तो अपने डॉक्टर या फिर डाइटिशियन से बात करके इस प्रकार से डाइट को डिजाइन करें जिसमें प्रोटीन वाला खाना ज्यादा हो, मतलब कि कमजोरी और थकान जैसा महसूस ना हो। अगर आप दिन में रेगुलर बेसिस पर लो और मॉडरेट एक्टिविटीज करते हो, यानी कि अगर रेगुलर बेसिस पर आप एक्सरसाइज करते हो, वॉकिंग करते हो, रनिंग करते हो, कोई स्पोर्ट एक्टिविटी के साथ जुड़े हुए हो, तो आप Hyperthyroidism के जो भी सिम्टम्स होते हैं उसे इफेक्टिवली मैनेज कर पाते हो। अब बात करते हैं कि अगर Hyperthyroidism को इफेक्टिवली और अच्छे से मैनेज नहीं किया गया तो कुछ इस प्रकार के कॉम्प्लिकेशंस होने की संभावना काफी ज्यादा बढ़ जाती है, जैसे कि high blood pressure, abnormal heart beat, cardiac dilation, cardiac arrest, heart failure, stroke, osteoporosis, eye related problems, anxiety और डिप्रेशन इत्यादि। तो यह थी जानकारी Hyperthyroidism के बारे में। इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आपके मन में है तो आप मुझे कमेंट के जरिए पूछ सकते हो या फिर आप डायरेक्टली मुझे Q N A dot H O M at the rate Gmail dot com पर मेल भी कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि Hyperthyroidism से रिलेटेड सिम्टम्स आपको दिखाई दे रहे हैं तो सबसे पहले आपको अपने हेल्थ केयर प्रोफेशनल से बात करनी चाहिए। तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। आज के वीडियो ध्यान से देखने और सुनने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।